विसकал को खुदा ही चला न हर जगा। को यहां जितने बुधिस्ट टेंपल हैं जितने बुधिस्ट मॉनुमेंट में जिस होनी चाहिए जितने ट्राइबल लोगों के देवी देवताओं को सब ने कबजा किया हुआ है उस सारे की घर बापसी आंदोलन कराना चाहिए नई सिक्षानिती जो है सीधा और सीधा समिधान और रास्ट बिलोधी समिधान के प्रियंबल को ले लीजिए और नई सीधा सीधा लगता है कि उसके इदम कॉंट्रास्ट में आपको दिखेगा यह वर्न विवस्था को एक तरीके से री इन्फोर्स करने का दस्तावेज है डॉकुमेंट है यह इसमें पूंजी की लीला और जनवू लीला दोनों का कम्बिनेशन है EWS इतना जो धोल बजा के लाया गया थी EWS कोई बता दे कि EWS के बारे में उसमें क्या प्रूविजन है प्रधान मंत्री जी कहते हैं कि हम बाबा साहब की बज़ा तक यहां तक पहुंचे हैं मुझे गोली मार लो मेरे दलित भाईयों को नहीं मारो आखिर इस दस्तावेज में रिजर्वेर्शन को लेकर क्या प्रूविजन सोशल जस्टिस को लेकर क्या प्रूविजन यह सीधा और सीधा अपर क्लास के अपर कास्ट के जो धनी लोग हैं उनको पहुचाने के लिए इसको बेचने के लिए आप कहरें सत्तर साल में कुछ नहीं होता आयाईटी खुला, मेडिकल खुला, हम लोग कहां पढ़ें प्रधान मंत्री मोदी जी कहां से अपना वो इंटार पॉलिटिकल साइंसमें टिगरी लिए कहां से लिए तो वो जो है आकिर बिश्विद्यालत है ना भारत सरकार बिश्विद्यालत चला रही थी ना तो सारा संसादन बेचने की तैयारी है इसलिए आज ये बड़ा इस्टूइंट पार्लेमेंट हुआ है आईसा के बैनर तले देश भर के तमाम स्टूइंट एक्टिविस्स सब यहां इकठे हुए है इसका विरोध देखिए ऐसी बात नहीं कि तानाशा सरकार है यह हारी नहीं है यह कई बार हमारे सामने हारी है और आपको 2 एपरिल का आंदोलन भी याद होगा 18 5 मार्च 19 का आंदोलन भी याद होगा किसान आंदोलन भी है तो अभी तो यह चात्र संसद है यह पूरे भारत वर्ष को इस चात्र संसद के रूप में तबदील हो जाना चाहिए और मुझे लगता है इसकी सुरुआत हो गई है क्योंकि यह हर चाहे मजदूर हो चाहे मिडिल क्लास हो चाहे किसान हो चाहे क्रिमिनल्स भी हो अपराधी भी हो वो भी चाहता है कि मेरा बेटा अच्छा पढ़े और यह ऐसा है कि सब के दर्वाजे को बंद कर देगा इसलिए हम इसके विरोध में आए डेफिनेटली यस क्योंकि मान लिया इत विश्विद्याले उमें इस तरह से पिछले साथ साल में देखेंगे जब से मोधी सरकार आई है आप देखेंगे कि विश्विद्याले जो है वैचारी की युद्द का अखारा बना है अब यहाँ पे फूले बात हो रही है पिरियार बात हो रहा है आमबेट कर बात हो रहा है जो लोग हज़ारों साल से यह देखते आए हैं कि यहां के दलित पिछड़े आदिवासी नजर जुका के मुझे सलाम करें वो अब रेवन गोगल्स लगा के बिश्विध्याले में इनकी नजर में नजर मिला कर सवाल खड़े कर रहे हैं इसलिए व आटी आई लगाया था वह आंकड़ा आप सब के पास आ गया होगा एवरेज 90 परसेंट से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से प्रोफेसर पद खाली है उसको खतम करने के लिए यह पूरा दस्तावेज लाया गया हमारा कई साथी ने यहां पर यह बाते कही है तो यह बात इस देश को बचाने की है इस समाज को बचाने की है कि देश अपने आप में एक मांचित्र सिर्फ नहीं होता है देश लोगों से बनता है क्या यह बताएं प्रधान मंत्री जी मातरी भाशा में परहाने की बात कर रहे हैं संस्कृती स्कूल में और दोन स्कूल में और DPS में वही लागू करेंगे क्या, ये सवाल उनसे पूछा जाना चाहिए, कि मंतरी के बच्चे और कलक्टर और सेक्रेटरी के बच्चे, क्या उसी शैली में पढ़ेंगे जिस शैली में सरकारी स्कूल में पढ़ाई जाएगे, तो सीधा और सीधा भारत को विवाजित करने की पॉल दरजन लोग तो उठ सकते हैं इनके दमनकारी नीतिय खिलाब कहां कौन डरा कुछ लोग तो है जो नहीं डर रहे हैं जो सवाल उठा रहे हैं तो इसलिए ऐसे जो dissenting voices हैं इसको crush करने के लिए ये पूरी new education policy लाई गई है न्यू इसमें कुछ नहीं है ये एक destructive policy है IIT खुलते हैं और जब आला लेहरू इंड़स्टी खोली है तो इस सरकार का जो political philosophy है वो modern education का antithesis है वो modern education नहीं करना चाहती है बार बार document में देखेंगे तो संस्कृत और संस्कृती का बार बार जिक्र है हजारों साल पहले पुरानी संस्कृती को जिविद करेंगे मोदी जी और सरकार ये बताए कि कौन सी संस्कृती जिविद करना चाहते है उसमें लिख के लाए है कि नालंदा विश्विद्याले विक्रम शिला विश्विद्याले तो उनको ये भी बताना पड़े है तो यहां आते हैं, तो बल्लवी के नाम लेते हैं, लेकिन उसमें पढ़ वाएंगे मनु का सिल्यवज बनवाएंगे अगर इतना ही आपको बल्लवी से और इतना ही आपको तक्षिला से नालंदा से महब्वत है तो आजकल खुदा ही चला ना हर जगा जितने बुद्धिस्ट टेंपल हैं जितने बुद्धिस्ट मॉनुमेंट्स हैं जिसमें कबजा किया हुआ है उसको ये सरकार वापस दिलाए जहां जहां एक्सकेवेशन हो रहा है सल्बे धार्मी के सल्बे थोड़ा डीप एक्सकेवेशन हो ताकि वहां से अंदर हो सके बहुत बिहार मिले ये पूरे भारत भर में पहले हुए डॉक्टर आम बेटकर ये हवाले से मैंने बोला है आपने सुना होगा कि पांडूरंग के बारे में कहा था और कई बुदिष साइट के बारे में कि मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि ये बुदिष साइट है तो बहुत साहित बहुत जितने स्थूप है अशोखने 1984 हजार बाथी स्थूप बना थे कहां गये वह बाथ campaign उप तो ढूंडे और बॉधिस्टों को मैं तो आवान कर रहा हूं कि इस देश के लोग जो समिधान को मानते हैं या जो बहुत हैं मौंक हैं बहुत मानने वाले हैं जो प्लूरालिटी में मल्टी कल्टृरिजम में बिलीव करते हैं उन सब को यह चाहिए कि जितने बहुत स्थलों पर किसी का भी कबजा हो चाहिए घर बनाया हो चाहिए मंदिर बनाया हो अब शीप लिंग में बहुत निकल रहे हैं बुद्ध के मुर्ती को जो है विश्णू बना दिया गया है उस सारे के घर बापसी होनी चाहिए जितने ट्राइबल लोगों के देवी देवताओं को सब अबने कबजा किया हुआ है उस सारे की घर बापसी आंदोलन कराना चाहिए घर बापसी का मतलब सिर्फ उनका घर बापसी नहीं है और यह भी कहना चाह रहा हूं कि अपने अपने घर से तुरह सफाई वाई अभियान शुरू कर लिजे शुक्रिया तैंक्यू कर दो